Hello and welcome to the Law Prep Tutorial YouTube channel. In today's session, we are going to discuss uh, all, every and each important detail regarding the MHCET Law 2024. CLAT का 2024 एग्जाम हमारा हो चुका है। नाउ कुछ पर्टिकुलर स्टूडेंट्स ने जो हमारा होप किया था कि रैंक काफ़ी हायर आएगी लेकिन थोड़ी लो रह गई, तो वो और अल्टरनेटिव ढूंढ रहे होंगे। अनलकीली हो सकता है ऐसा भी कि 2024 का एग्जाम किसी वजह से हमारा हम मिस कर गए वन और टू मार्क्स से, और अदर अल्टरनेटिव भी हम सर्च कर रहे हो जो बेटर ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल रहे। तो MHCET 2024 का ये पर्टिकुलर पेपर हमारे लिए वो बेस्ट अल्टरनेटिव ऑप्शन रहेगा जो आपको अच्छी लॉ स्कूल्स दिला सकता है। और एक एक पॉइंट इसके रिगार्डिंग में हम कवर अप करेंगे, चाहे फिर वो रिलेटेड हो एग्जाम डेट के या फिर बात करता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, पैटर्न क्या रहेगा एग्जाम का, Syllabus क्या है इसका और कौन कौन से हमको टॉप कॉलेजेस इस एग्जाम के थ्रू मिल सकते हैं। इन सब पॉइंट्स को हम डिटेल में कवर अप करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज के सेशन की। और भी आपकी कोई क्वेरी रहे तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं ताकि आपका ओवरऑल आंसर बाद में इजीली कर दिया जाएगा। एंड चैनल आप सेशन को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि ऐसे सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो स्टार्टिंग करेंगे और सबसे पहले हम बात करेंगे कि MHCET का ये एग्जाम है क्या। MH डिनोट करता है महाराष्ट्र को, it means कि ये महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट का एग्जाम है, स्टेट लेवल का एग्जाम है, नेशनल लेवल का एग्जाम नहीं है। सीईटी हमारा कॉमन एंट्रेंस टेस्ट लॉ है। अब एक चीज याद रखिएगा, very very important point to note down, अगर आप इंटरनेट पर इस फॉर्म को भरते फिल करते टाइम ओनली MHCET search करेंगे तो आप रॉन्ग फॉर्म भी फिल कर सकते हैं। रीजन ये है कि MHCET exam technical part के अंदर भी होता है, मींस इंजीनियरिंग वगैरह के लिए भी होता है, मेडिकल के लिए भी होता है, जो इस पर्टिकुलर स्टेट के अंदर लोकल लेवल पर नर्सिंग एग्जाम और इंजीनियरिंग के लिए करवाया जाता है। तो जब आप इस फॉर्म को फिल करेंगे तो ये पॉइंट याद रखिए कि आपको साथ में लॉ जरूर मेंशन करना है, क्योंकि MHCET और MHCET law दोनों एग्जाम्स को कंडक्ट करने वाली बॉडी डिफरेंट डिफरेंट है। तो ये पॉइंट एक तो क्लियर होना चाहिए। ये स्टेट लेवल का एग्जाम हमको दो टाइप ऑफ कोर्सेज प्रोवाइड करता है। मोस्ट ऑफ the का टारगेट ऑब्वियसली फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड एलएलबी ही रहेगा, लेकिन मे बी पॉसिबल ये भी हो सकता है कि आपके आप में से कुछ ऐसे पर्टिकुलर पर्सन भी इस वीडियो को देख रहे हो जो कि ऑलरेडी बीए या बीएस बीएससी या ग्रेजुएशन कर चुके हो और उसके बाद एलएलबी प्लान किया हो, तो उसके लिए भी ये एक इंपॉर्टेंट एग्जाम हमारा रहेगा। अगर इसमें देखें कि कितनी ओवरऑल सीट्स रहती है तो फाइव ईयर के एलएलबी कोर्स के अंदर देखें तो मोर देन 11,500 सीट्स हमको अप्रॉक्सीमेट देखने को मिलती है। 150 टू 160 लॉ स्कूल्स इसके अंदर आती है, जिसमें से कुछ टॉप लॉ स्कूल्स भी रहेंगी। कौन कौन सी उन सब पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। और अगर आप थ्री ईयर एलएलबी को ट्राई कर रहे हैं तो उसमें भी आपको नंबर ऑफ सीट्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी, 16,000 प्लस सीट्स ओवरऑल हमको यहाँ पर देखने को मिलती है। नेक्स्ट पार्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है इसका वो है मोड ऑफ एग्जाम, जो कि ऑनलाइन रहेगा। CLAT 2024 ऑफलाइन पेपर था, आपने प्रिपरेशन ऑनलाइन ऑफलाइन बोथ की होगी, लेकिन पेपर का जो फॉर्मेट था हमारा वो CLAT का ओनली हमारा फिजिकली आपको प्रेजेंट होना था सेंटर पर जाकर के। यहाँ पर भी फिजिकली प्रेजेंट होना है, लेकिन पेपर जो है हमारा वो ऑनलाइन मोड के अंदर रहेगा, कंप्यूटर बेस्ड होगा। थोड़ी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, अपना वो जो आदत है, वो जो हैबिट बन चुकी है कि सर पेपर आपको आएगा उसमें से हम सोचेंगे एंड याद करेंगे एंड फिर वॉच देखते देखते हमारा टाइम हमको पता लगेगा, वो यहाँ नहीं रहेगा। तो कंप्यूटर बेस्ड आदत भी होनी चाहिए कि आप इतने पर्टिकुलर आवर्स तक बैठ सकते हैं ओवरऑल एग्जाम देने के लिए। तो ये तो हुआ फर्स्ट पार्ट हमारा कि एग्जाम किस पर्टिकुलर स्टेट के लिए, किस लेवल के लिए और हमको क्या क्या ओवरऑल ऑप्शंस यहाँ पर इसमें देखने को मिलेंगे। अब नेक्स्ट आता है कि एग्जाम होगा कब सर। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है एग्जाम डेट। सर ये एग्जाम कब होने वाला है, इसकी प्रिपरेशन करेंगे तो हमको ऑब्वियसली टाइम भी चाहिए। तो वो एग्जाम की अगर टाइमिंग की बात करें तो इसका नोटिफिकेशन आएगा लास्ट वीक ऑफ दिसंबर में। इट मीन्स मान के चलिए कि आपको within one week, next week के अंदर ही इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बट एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज नहीं होगा, एप्लीकेशन फॉर्म जनवरी के अंदर रिलीज होगा हमारा। तो जनवरी 2024 को जो रहेगा वहां पर हमारा फर्स्ट वीक में ही मेजरली आपको एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिलेगा। डेट ऑलरेडी डिक्लेयर हो चुकी है कि सर हम फाइव ईयर एलएलबी का जो पर्टिकुलर हमारा एग्जाम है, कोर्स जो है, उसके लिए डेट हमारा मई सेवन और मई एट को होगा। दो दिन में ये एग्जाम होंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि आपको दोनों दिन प्रेजेंट होना। स्टेट लेवल का एग्जाम है, नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा होते हैं तो मल्टीपल शिफ्ट्स में ये एग्जाम होगा, तो इसीलिए टू डेज के अंदर इसको कंडक्ट किया जाएगा और ये ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है, तो ये डेट ऑलमोस्ट फाइनलाइज ही समझो। एंड उसके बाद आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा within seven to ten days या टू वीक्स के अंदर। मई और जून में ही रिजल्ट आ जाएगा एंड काउंसलिंग प्रोसेस भी हमारा स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको डेट याद रखना है और फॉर्म कब फिल होने वाले हैं ये भी आपको एग्जैक्टली एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियर होना चाहिए। अब ये तो हुआ बेसिक बेसिक थिंग कि एग्जाम क्या है एंड किस पर्टिकुलर स्टेट का है एंड ओवरऑल एग्जाम की डेट कब आने वाली है। तो हमारे पास अभी टाइम अवेलेबल है, अभी दिसंबर चल रहा है, तो अपने आप को अगर रिकवर कर लिया होगा अब तक तो आपने एंड प्रिपरेशन में नेक्स्ट टारगेट के लिए स्टार्ट कर चुके होंगे आप, तो ओवरऑल फाइव मंथ्स के अराउंड या फोर मंथ्स तो हमारे पास अवेलेबल है ही और ज़्यादा कुछ डिफरेंट नहीं है। अगर Syllabus स्कीम जो अभी हम डिस्कस करेंगे तो ऑलमोस्ट CLAT पैटर्न ही है, तो नया कुछ आपको रीड आउट नहीं करना, बस इतना सा रहेगा कि CLAT से थोड़ा ईजी है ये, फैक्चुअल ज़्यादा है। जहां आपने करंट अफेयर शायद बहुत ज़्यादा डीपली CLAT के लिए प्रिपेयर किया होगा, इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए we do not have to prepare each and every particular topic in detail. Simple simple factual data अगर हमको याद रहेगा तो भी मोर देन इनफ रह जाएगा, इससे ज़्यादा डीप जाने की रिक्वायरमेंट इस एग्जाम के लिए नहीं होती। सिमिलरली केस लॉज पूछे जाते हैं या सिचुएशन जो हमसे पूछेगा ओवरऑल वो भी काफ़ी ईजी रहेगी कंपेरेटिवली CLAT के, ये काफ़ी एक ईजी पेपर हमारा डिफिकल्टी लेवल के अंदर माना जाता है।
अब नेक्स्ट पार्ट है कि who is eligible to give this particular exam. ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है सभी के लिए, क्योंकि आउटसाइड स्टेट वाले भी इसको ट्राई करेंगे ऑब्वियसली, जो महाराष्ट्र बिलोंग नहीं करते हैं और जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं वो भी इसको ऑब्वियसली ट्राई करेंगे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स सोचते चलो दूर नहीं भेजना, तो हमारा जो है महाराष्ट्र वैल्यू नहीं मिला तो फिर हमको ये ट्राई कर लेते हैं यहाँ पर, तो इसलिए भी महाराष्ट्र के कैंडिडेट्स भी यहाँ पर होंगे और आउटसाइड महाराष्ट्र वाले भी ऑब्वियसली इस एग्जाम को देंगे। तो 5 ईयर एलएलबी की बात करें तो वंस अगेन मिनिमम क्वालिफिकेशन वही ट्वेल्थ अपीयरिंग या ट्वेल्थ पास होना चाहिए। तो मई में एग्जाम है तो उस टाइम पर तो मोस्ट ऑफ द ओवरऑल हमारा इस पर्टिकुलर ट्वेल्थ के एग्जाम को क्वालिफाई कर चुके होंगे, पास कर चुके होंगे। ओपन कैटेगरी जो है हमारा, यानी कि जनरल कैटेगरी की बात करें, रिजर्वेशन जिनके पास नहीं है उनके लिए क्वालिफाइंग मार्क्स 45% है। एस सी एस टी कैटेगरी के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स ट्वेल्थ के अंदर 40% है। And OBC SBC, SBC means other backward classes और special backward classes Maharashtra government के नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग इंक्लूडिंग VJNT मींस विमुक्त जाति एंड नोमैडिक ट्राइब जो है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स के और अकॉर्डिंगली 42% होना चाहिए। ये अगर आपके पास ट्वेल्थ में मार्क्स है तो आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल रहेंगे। सिमिलरली अगर आप 3 ईयर एलएलबी ट्राई कर रहे हैं ग्रेजुएशन के बाद में, तो सिंपली इतना लिख रखा है कि हमारा जो ग्रेजुएशन है वो किसी भी डिसिप्लिन में होना चाहिए। एज लिमिट का कोई क्राइटेरिया नहीं है, तो ये भी कोई पार्ट, पार्ट नहीं है कि भाई मिनिमम इतनी एज हो, मैक्सिमम इतनी एज हो। आप अगर ये क्वालिफिकेशन होल्ड करते हैं इनके अलावा तो आप ये एग्जाम इजीली दे सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो पार्ट हमारा आता है वो है इस एग्जाम का पैटर्न क्या है सर। ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, कितने questions, how much time and overall जो मोड ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे वो अलग अलग Syllabus में किस किस पोर्शन को कितना कितना ओवरऑल वेटेज दिया गया, ये सब भी इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। तो सबसे पहले बात करें मोड ऑफ एग्जाम की, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि ये एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, ऑनलाइन एग्जाम होगा, आपको कंप्यूटर पे पेपर देना पड़ेगा। टाइप ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे। वैसे आपने डिटेल में चीज़ों को कवर अप किया है पैराग्राफ बेस्ड पार्ट के ऊपर, तो उतना पार्ट यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस थोड़े ज़्यादा पूछे जाते हैं। देन ये पेपर दो लैंग्वेज में दे सकते हैं, इंग्लिश एंड मराठी। मराठी वो पर्टिकुलर लोग जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं और लोकल लैंग्वेज में थोड़ा ज़्यादा हमारे कंफर्टेबल है, तो उनके लिए मराठी ऑप्शन भी अवेलेबल है, अदरवाइज इंग्लिश के अंदर पेपर होगा। ओवरऑल इसके अंदर 120 मिनट्स यानी कि 2 आवर्स मिलेंगे, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा है, 150 क्वेश्चन है, यानी कि CLAT का जो ओल्ड पैटर्न था जहां वही 2 आवर्स एंड हमारे 150 क्वेश्चंस मिलते थे, सिमिलरली यहाँ पर वही पैटर्न है कि 150 क्वेश्चंस है एंड हमारा 120 मिनट्स आपको मिलेंगे। टोटल पेपर जो रहेगा हमारा MHCET का वो मैक्सिमम मार्क 150 रहेगा। अगर एक आपने करेक्ट किया तो 1 मार्क मिलेगा। द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट अगर इसमें बात करें नेगेटिव मार्किंग की, वो है नो नेगेटिव मार्किंग। CLAT के अंदर तो नेगेटिव मार्किंग होती है, तो we simply avoid that kind of question which we are not sure that it will be correct और नॉट. बट इसमें ऐसा नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, और नेगेटिव मार्किंग नहीं होने के कारण ही कट ऑफ इज हाई।
for of this for this particular exam. क्योंकि आपको अगर नहीं भी आता है तो आप सारे 150 क्वेश्चन इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं, आप उसको मिस करके नहीं आएंगे, स्किप करके नहीं आएंगे, क्योंकि आपको नेगेटिव मार्किंग तो होने ही वाली नहीं है, इसीलिए सभी उसको पूरा अटेंड करते हैं। यही वो रीज़न है कि इसकी कट ऑफ थोड़ी हायर साइड में रहती है ओवरऑल। तो ये थोड़ा ध्यान रखना होगा पेपर को अटेंड करते वक्त। ये भी रहेगा कि हो सकता है कि एक दो मार्क्स से आपके कॉलेज चेंज हो जाए, आपका टारगेट कुछ और हो, आप कहीं और पहुंच जाए, क्योंकि कट ऑफ थोड़ा हायर इसके अंदर हमको देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए। तो ये याद रखना है कि 150 मार्क्स का पेपर होगा, 150 क्वेश्चंस होंगे और 120 मिनट एंड 2 आवर्स मिलेंगे और नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो स्किप करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आप इसके अंदर तुक्के भी लगा सकते हो, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो करके भी आप इजीली क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो। गलत हुआ तो कोई नुकसान नहीं और सही हो गया तो हमारा एक मार्क ऐड हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट इसके Syllabus और मार्किंग स्कीम में। ये तो डिफाइन कर दिया कि 150 क्वेश्चंस होंगे, लेकिन किस स्कीम का या किस सब्जेक्ट का कितना वेटेज रहेगा ये भी बिल्कुल इंपॉर्टेंट पार्ट है कि ताकि हम भी अकॉर्डिंगली फोकस कर सके थिंग्स पर। तो यही पांच सब्जेक्ट है। CLAT के अंदर भी सिमिलरली यही हमको 5 सेक्शंस देखने को मिलते हैं, बट मार्किंग स्कीम में थोड़ा सा डिफरेंस है। लीगल एप्टीट्यूड और लीगल रीजनिंग को देखें तो 40 क्वेश्चंस 40 मार्क्स आएंगे। जीके वाले सेगमेंट के अंदर 30 क्वेश्चंस रहेंगे 30 मार्क्स के। लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग के देखें तो 40 एंड 40, सिमिलरली इंग्लिश के 30 क्वेश्चंस एंड मैथमेटिक्स के लिए 10। ये इस तरह से आपके 150 बनेंगे। और अगर आप 3 ईयर एलएलबी के लिए ट्राई कर रहे हो तो ये पर्टिकुलर स्कीम आपके लिए देखने को मिलेगी। उसके अंदर मैथ्स वाला पार्ट नहीं आता है बस, लेकिन मेजर मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स हमारे 5 ईयर एलएलबी को ही ऑब्वियसली प्लान कर रहे होंगे, तो उस सिचुएशन में ये ओवरऑल हमको मार्किंग स्कीम देखने को मिलती है। और जीके वाला जो सेगमेंट है इसका और या इंग्लिश वाला जो सेगमेंट है वो CLAT के कंपैरिजन में काफी ईजी आता है। यहाँ आपको डीप जाने की रिक्वायरमेंट नहीं है कि एक एक फैक्ट को डिटेल में जाके कवर अप किया। अगर आपने एक न्यूज़ पढ़ा कि नेक्स्ट रिपब्लिकन डे के ऊपर फ्रांस के president as an chief guest आएंगे, तो यही फैक्ट इंपॉर्टेंट है। अब आपको हिस्ट्री जाके कवर अप करने की रिक्वायरमेंट नहीं है कि till now how many French head of states came to India as a chief guest on the Republican Day, वो नंबर्स वो नेम्स याद करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। ये एग्जाम थोड़ा फैक्चुअल पार्ट इसके अंदर थोड़ा ज़्यादा होता है और जीके का पार्ट भी इसके अंदर हमको कंपेरेटिवली रैंडम थोड़ा देखने को मिलता है, जो कि हिस्ट्री के कंपोनेंट भी रखता है, पॉलिटी के कंपोनेंट भी हैं, ज्योग्राफी एंड ओवरऑल इकोनॉमिक्स, लेकिन वो भी डीपली सेपरेटली प्रिपेयर नहीं करना, करंट अफेयर बेस्ड ही पार्ट रहेगा कि कोई पर्टिकुलर मान लीजिए कोई इसकी कोई रिपोर्ट आया, कोई इंडेक्स आया, तो वो इंडेक्स कौन रिलीज करता है, टाइप ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो ज़्यादा डीप पार्ट नहीं है। इंग्लिश में भी वोकैब वगैरह जो पार्ट रहता है या फिर फाइंडिंग द एरर रहता है, वो सब क्वेश्चन काफ़ी कंपेरेटिवली ईजी आता है। लीगल एप्टीट्यूड अगर हम Syllabus वाले पार्ट को देखें तो हमको और अच्छे से क्लियर हो पाएगा कि किस सेक्शन के अंदर ओवरऑल हमसे क्या पूछ रहा है। लाइक अगर हम देखें लीगल एप्टीट्यूड और लीगल रीजनिंग में तो सीधा मेंशन है Syllabus में कि सर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हम पूछेंगे, फैमिली लॉज पर क्वेश्चन फ्रेम होंगे, इंडियन Contract law, law of torts, important landmark Supreme Court judgments, legal fundamental terms and IPC and legal maxims जो रहेंगी वो हमसे पूछी जाएगी एग्जाम में। लेकिन CLAT के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा ईजी ये पर्टिकुलर हमारा एग्जाम रहता है। लॉजिकल और एनालिटिकल में देखें तो puzzles, blood relation, age, coding decoding, इस टाइप के क्वेश्चन थोड़ा टॉपिक्स जो है हमारे वो ज़्यादा डोमिनेट करते हैं इस एग्जाम के अंदर। जीके वाले पार्ट के अंदर history, general science, economy, current affair of one year, वही सिमिलर पार्ट हमारा, बट ज़्यादा डीप नहीं जाना है इस एग्जाम के लिए। इंग्लिश में सिनोनिम्स हो गया, एंटोनिम हो गया, वोकैब हो गया, और इसके अलावा इंग्लिश यूजेज एरर हो गया, इडियम्स हो गए, फ्रेजेस हो गए, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गए, इस तरह के क्वेश्चन हमको इंक्लूडिंग मैथ्स में अगर देखें profit and loss, time and work, speed, distance, ये सब टाइप ये हमारा Syllabus है। एक रफ सेल हमको जो वेबसाइट पर अवेलेबल है कि सर ये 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 क्वेश्चंस हम ओवरऑल आपसे पूछने वाले हैं। और ये कट ऑफ हायर साइड जरूर जाता है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा कि सर CLAT के जितना डीप जाके प्रिपेयर करना पड़ेगा। वो जो CLAT में आपने प्रिपेयर कर रखा है इन पार्ट्स को इजीली वही आपको फॉलो करना है, और एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे वो कंपेरेटिवली इजी रहेंगे। जीके में आपको थोड़ा अपडेट करना पड़ेगा क्योंकि मई के अंदर एग्जाम है, तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, एटलीस्ट मार्च तक का तो आपको करंट अफेयर कवर करना पड़ेगा। इसको आपको थोड़ा और डीपली जाकर के कवर करना रहेगा। सिमिलरली अगर इसमें कुछ करंट होगा, जैसे रिसेंटली हमारे जजमेंट आए कुछ 370 को लेकर के जजमेंट आया तो वो लैंडमार्क जजमेंट हो जाएगा, या फिर रिजर्वेशन को लेकर के जो हमारे केसेस चल रहे हैं, या फिर महुआ मोइत्रा का जो केस हुआ रिसेंटली उसमें कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट में ऐड होकर के क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। तो आपको वो करंट से अपडेट रहना पड़ेगा। करंट से अगर अपडेट रहेंगे तो ओवरऑल ये पार्ट आप इजीली कवर अप कर पाएंगे। अब नेक्स्ट पार्ट आता है कि सर इस एग्जाम को देते हैं तो वो कौन कौन से महाराष्ट्र के टॉप कॉलेजेस है जिसके लिए हम ट्राई कर सकते हैं। तो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कॉलेजेस रहते हैं जो मोस्ट ऑफ द टारगेट करते हैं स्टूडेंट्स, CLAT अगर किसी वजह से नहीं क्लियर हो पाता या एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं आता, वो है जेएलसी मुंबई और मुंबई और आईएलएस पुणे। ये वो टॉप इंस्टीट्यूट्स है हमारे, government law college Mumbai and Indian law society law college overall ये हमको देखने को मिलता है। ये टॉप के हैं, बाकी भी हैं जैसे कि ये सब कॉलेजेस हमको देखने को मिलेंगे। इस तरह से आपको और भी कई सारे कॉलेजेस देखने को मिलेंगे। इस तरह से 160 के अराउंड ओवरऑल कॉलेजेस है जो कि 5 ईयर और 3 ईयर का हमको ऑप्शंस प्रोवाइड करते हैं। बट ओवरऑल अगर देखें तो ये टॉप के कॉलेजेस हमारे लिए रहेंगे जिसके लिए हम टारगेट कर सकते हैं। अगर एनएलयू नहीं मिला तो ये भी लेस देन एनएलयूज नहीं है, मे बी पॉसिबल आने वाले 5 टू 7 ईयर्स के अंदर इनको भी अपग्रेड कर दिया जाए। तो यहाँ आपको वही क्वालिटी ऑफ एजुकेशन एंड अच्छे प्लेसमेंट्स भी देखने को मिलेंगे, अच्छा इंफ्रा भी देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छे कॉलेज है जिसको आप टारगेट कर सकते हैं अगर आपकी कट ऑफ थोड़ी हायर साइड में रहती है तो। और बाकी अच्छे कॉलेजेस भी ये अवेलेबल है। तो ये टॉप कॉलेजेस है जिसके लिए ये पर्टिकुलर एग्जाम कंडक्ट होता है। अब जब आपको नोटिफिकेशन आएगा तो बस आपको सिर्फ इतना सा काम करना है, इस एग्जाम के फॉर्म को फिल करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, ताकि आप इजीली जाकर के विजिट कर पाएँ और फिर अकॉर्डिंगली आपको फॉर्म फिल करना है। याद रखिएगा, मैंने आपको पहले भी कहा था, MHCET 2024 के नाम से अगर एग्जाम को आप सर्च करोगे तो कुछ और पर्टिकुलर फॉर्म ओपन होगा और ढूंढते रह जाओगे वाला सिचुएशन हो जाएगी हमारी। तो साथ में लॉ जरूर लिखना है, क्योंकि MHCET जो एग्जाम होता है हमारा वो बेसिकली टेक्निकल फील्ड और नर्सिंग वाले जो एग्जाम्स होते हैं उसके लिए भी ग्रेजुएशन में देखने को मिलता है। तो ये ये टर्म जरूर यूज़ करिएगा। एंड इस वेबसाइट से आप डायरेक्टली हमारा जो है वो सॉरी रीडायरेक्ट हो जाएंगे उस लिंक पर। तो नोटिफिकेशन जनवरी के अंदर आएगा, तो अच्छे से आप इसको फिल कर सकते हो, प्रिपरेशन कर सकते हैं। आपकी कोई भी क्वेरी हो रिगार्डिंग दिस एग्जाम या और कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। So this is from my side regarding this MHCET Law 2024 exam. Uh, we will meet in the next session on with the discussion on some other important topic. Till then, Ram Ram, Dua Salam, Jai Hind, Jai Bharat.